काटून्स तो आप लोंग देखते ही होंगे लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आपके फेवरेट काटून्स करेक्टर हमेशा अपने हाथों में गलप्स क्यू पहनते हैं तो चलिए जानते हैं आपको तो पता ही होगा कि टूडी एनिमेशन बनाने के लिए आर्टिस्ट को फ्रेम वाइ फ्रेम ड्रो करना पड़ता है तो पहले के समय जब एनिमेटर्स मिकी माउस का टूडी एनिमेशन ड्रो कर रहे थे तो उनसे हर चीज अच्छी तरह से बन जा रहे थी लेकिन उनसे हाथ कभी अच्छे से नहीं बनती थी क्योंकि एक हाथ को ड्रो करना वो भी फ्रेम वाइ फ्रेम उनके लिए बहुत ही मुश्किल भरा काम था इसलिए उन्होंने दिमाग लगाया और हाथ के बजाए गलफ्स बनाना शुरू कर दिये जिसे बनाना काफी असान था क्योंकि इसमें ज्यादा डिटेल्स नहीं बनानी परती थी और गलफ्स कार्टून कर करेक्टर भी आपको गलफ्स पैंते वे दिख जाएंगे वैसे आपका फेवरेट काटून कौन सा है कमेंट करके बता देना और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सस्क्राइब कर देना